नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका उत्कर्ष परिवार में, जहां पे मैं आपका स्वागत करता हूं और इस वादे के साथ कि सारे के सारी परिश्रम आपसे करवाएंगे और सारे के सारे एग्जाम तक आपका साथ देंगे। यहाँ पे आ चुका हूँ इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट के कुछ शानदार प्रश्न लेकर, और ना ही सिर्फ इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट, आपके, आपके लिए हम लोग आगे आने वाले टाइम में और भी बहुत सारे प्रश्न और, और भी बहुत सारे सब्जेक्टों की कड़ी इस क्लास में शुरू करने वाले हैं। तो पहले स्टार्ट करते हैं, हमने इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट से स्टार्ट करी। पिछले दो दिनों में काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपने करे हैं और उम्मीद करता हूं कि प्रैक्टिस करे होंगे और बेहतर बेहतर तरीके से समझ में भी आया होगा। आज फिर से आकर उम्मीद करेंगे कि आज भी कुछ बहुत ही ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट और बहुत ही ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट की लड़ी में एक और चिंगारी लगाते हुए आपके लिए बेहतरीन तरीके से आगे आगे कंटेंट लेकर आएंगे हम लोग। तो चलो शुरुआत करते हैं, आगाज करते हैं। आगाज करने से पहले एक छोटी सी ज्ञान की बात जो आपको पता होनी चाहिए। अगर मंजिल मिले ना मिले ये तो मुकद्दर की बात है। बिल्कुल सही बात है कि यार आप इतनी मेहनत कर रहे हो, इतना पर-, कठोर परिश्रम कर रहे हो, तो मंजिल मिलेगी कि नहीं मिलेगी ये तो खैर किस्मत की बात है, ये तो मुकद्दर की बात है। लेकिन जो बीच का रास्ता है, जो बीच का आपका रास्ता है, उस रास्ते को देखकर घबरा जाना, उस रास्ते को देख के घबरा जाना और प्रयास ही ना करना, ये क्या होती है? ये गलत बात है दोस्तों। और इसीलिए मैं आपको ये कह रहा हूं कि आप मेहनत करते रहिए और मेहनत का फल कभी भी वेस्ट नहीं होता। ये बात पक्की है, ये बात लिखित है। हम लोगों ने अपनी लाइफ में अलग-अलग लेवल पे इस चीज़ को माना है कि आप कितनी मेहनत कर लीजिए, अगर एक रास्ता बंद होता है तो दूसरा रास्ता ज़रूर खुल जाता है। अगर HPCL अगर बंद हुआ तो क्या SSC JE नहीं खुल जाएगा क्या? तो आज जैसा कि आप लोग सभी लोग जानते हैं कि SSC JE का एग्जामिनेशन बहुत ही करीब है और आज ही I think notification भी आ चुका है SSC JE का, तो देख लेना। नोटिफिकेशन नहीं आया, नोटिफिकेशन की डेट आ चुकी है कि 12 अगस्त को नोटिफिकेशन आपका आ जाएगा, तो उसको ज़रूर नोट डाउन कर लेना कि 12 अगस्त को नोटिफिकेशन आने वाला है और उसकी प्रिपरेशन अभी से शुरू कर देना क्योंकि नवंबर में आपका एग्जाम होने वाला है SSC JE एग्जामिनेशन का। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। चलो क्लास को स्टार्ट करते हैं, एक एक करके सभी क्वेश्चन करेंगे और बेहतर तरीके से कॉन्सेप्ट्स को सीखेंगे। चलिए पहला सवाल आपके लिए ये रहा, तो बताएंगे क्या है इस पहले सवाल का जवाब आप चैट सेक्शन में। क्लियर? आ-, आसान क्वेश्चन है, बिल्कुल इजी वाला क्वेश्चन है पहला वाला। तो देखो जरा, बताओ जरा क्या आंसर है इसका। The internal resistance of milliammeter, मेरे मिलीअमीटर का internal resistance must be very low. क्यों कम होना चाहिए बताइए जरा।
मेरे मिली अमीटर का अमीटर का इंटरनल रेजिस्टेंस कम होना चाहिए। उसका रीजन क्या होता है? उसका रीजन होता है, देखो यार सपोज करिए मेरे पास एक अमीटर है, ये मिली अमीटर है एक मेरे पास, और इस मिली अमीटर में, इस मिली अमीटर में आप क्या चाहते हैं कि इसमें ड्रॉप कम से कम हो, इसलिए मैं चाहता हूँ इसका जो आर ए रेजिस्टेंस है ये मिनिमम हो, क्योंकि इसके, इसमें जितना भी रेजिस्टेंस होगा वो इसमें ड्रॉप क्रिएट करेगा। क्या क्रिएट करेगा? ड्रॉप क्रिएट करेगा। और मैं ये नहीं चाहता कि इसके अंदर किसी प्रकार का ड्रॉप हो, इसमें से तो तेज गति से करंट जाना चाहिए, इसलिए, इसलिए इसका रेजिस्टेंस सबसे ज़्यादा कम होता है। तो minimum effect on the current circuit के लिए हम लोग क्या करते हैं, मिली अमीटर का जो रेजिस्टेंस होता है इसको मिनिमम रखते हैं। क्या रखते हैं? मिनिमम रखते हैं। करेक्ट आंसर इसका होगा A is the correct answer. देखो आने वाले टाइम में, आने वाले टाइम में आप लोगों के लिए डेडिकेटेड बैचेस की स्टार्टिंग होने वाली है, आप लोगों को बहुत ही जल्दी इसकी सूचना मिल जाएगी। तो उत्कर्ष के इस चैनल पे बहुत सारा कंटेंट बहुत ही कम समय में आप देखने वाले हैं, तो चिंता मत कीजिए, जो आपको चीज़ की इच्छा है वो चीज़ आपको ज़रूर मिल जाएगी। आप लोगों को क्या करना है, यहाँ बने रहना है और बेहतर तरीके से पढ़ाई करते रहनी है। तो दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जरा इसका इसको देख के बताइए क्या इसका करेक्ट आंसर रहने वाला है। प्रश्न संख्या नंबर दो, प्रश्न संख्या नंबर दो, द पोर्टेबल इंस्ट्रूमेंट। देखो जो पोर्टेबल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनके बारे में पूछ रहा है। The controlling torque is provided by, जो पोर्टेबल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं देखिए। सबसे पहले जो पोर्टेबल इंस्ट्रूमेंट्स जो हम सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, एक एमआई इंस्ट्रूमेंट भी होते हैं, वैसे तो अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, लेकिन यहाँ पे बात किसकी की जा रही है, पोर्टेबल इंस्ट्रूमेंट्स की। पोर्टेबल इंस्ट्रूमेंट्स को यार देखो यहाँ पे जो पूछा जा रहा है ना पोर्टेबल इंस्ट्रूमेंट्स, वैसे तो हल्के हल्के इंस्ट्रूमेंट हर जगह अवेलेबल होते हैं, लेकिन अगर मैं बात करूँ पोर्टेबल इंस्ट्रूमेंट्स को हम उन उनसे डिफाइन करते हैं जो कि हम एक जगह से दूसरी जगह और वहीं पर यूज़ भी कर पाए। जैसे एयरक्राफ्ट सिस्टम में आप जानते होंगे कि कौन से डिवाइसेस यूज़ किए जाते हैं, वहाँ पे पीएमएमसी डिवाइसेस यूज़ किए जाते हैं, जानते हैं ना आप। एयरक्राफ्ट सिस्टम के अंदर कौन से डिवाइसेस यूज़ किए जाते हैं, जो रीडिंग देखते हैं आप लोग एयरक्राफ्ट के अंदर, वो कौन से डिवाइसेस में होता है, पीएमएमसी डिवाइसेस में होता है। पीएमएमसी डिवाइसेस के अंदर कौन सी कंट्रोलिंग टॉर्क कैसे प्रोवाइड किया जाता है, स्प्रिंग के द्वारा किया जाता है। अच्छा, एक सवाल मन में यह आया कि सर पीएमएमसी डिवाइस को ही हम क्यों यूज़ करते हैं एयरक्राफ्ट सिस्टम के अंदर, हम एमआई डिवाइस को क्यों यूज़ नहीं करते? सिंपल सी बात है, आ सकता है। देखो जरा, पीएमएमसी डिवाइस में हम मैग्नेट यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? मैग्नेट यूज करते हैं। मैग्नेट यूज करते हैं ना, ठीक है। पीएमएमसी डिवाइस के अंदर हम मैग्नेट का इस्तेमाल करते हैं और मैग्नेट में क्या होता है, इसकी जो मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी होती है वो ज़्यादा होती है, ठीक है ना। मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी इसकी ज़्यादा होती है और उस मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी के ज़्यादा होने की वजह से इसमें आती है self shielding property. Self shielding, प्रॉपर्टी आ जाती है। क्या आ जाती है? Self shielding property. अब सिंपल सी बात है, तुम इस चीज को समझो कि तुम एक जगह पे हो अर्थ के अंदर, तुम अर्थ के अंदर एक जगह पे हो। अब वहां पे तुम ऑब्वियसली अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड को ऑब्जर्व कर रहे हो, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड इतनी कम है तो आपको प्रभाव ही नहीं पड़ रहा, ठीक है। जब आप स्पेस में जाओगे, जब आप स्पेस में जाओगे तो आपकी मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो जाएगी, होगी कि नहीं होगी? हंड्रेड परसेंट होगी ना। मैग्नेटिक फील्ड आपकी चेंज हो जाएगी स्पेस में नहीं, मतलब एयरप्लेन में, ए, धरती से चौंतीस हज़ार फीट की ऊंचाई पे आप मूव कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपकी मैग्नेटिक फील्ड चेंज होने वाली है। अब आप लेके चले गए ऊपर एमआई टाइप का इंस्ट्रूमेंट। एमआई टाइप का इंस्ट्रूमेंट के अंदर क्या होता है, जो ऑपरेटिंग फील्ड होती है वो बहुत वीक होती है। ऑपरेटिंग फील्ड क्या होती है? वीक होती है। अब जैसे ही ऊपर गए तो वहां पे अलग मैग्नेटिक फील्ड, उस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से आपको दिखाना था चार एम्पियर, वो दिखा रहा है दो एम्पियर। ये हो गई प्रॉब्लम, ये हो गई बहुत बड़ी प्रॉब्लम। तो ऊपर जहाँ पे जो, अ, ती-, चौंतीस हज़ार फीट की ऊंचाई है, वहाँ पर आप लोगों के वो डिवाइसेस काम नहीं करते हैं जो डिवाइसेस वीक ऑपरेटिंग फील्ड के होते हैं। जो डिवाइस वीक ऑपरेटिंग फील्ड के होते हैं वो डिवाइस काम नहीं करते इतनी ऊंचाई पे। इसीलिए एयरक्राफ्ट सिस्टम में हम क्या यूज़ करते हैं, पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट, क्योंकि इसकी ऑपरेटिंग फील्ड क्या होती है, ज़्यादा होती है, मैग्नेटिक फील्ड डेंसिटी ज़्यादा होती है, जो एक सेल्फ शील्डिंग प्रॉपर्टी को करने में हम हेल्प करते हैं जिसकी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, क्लास को आगे बढ़ाते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तब तक उम्मीद करूंगा कि आप सभी लोग इस वीडियो के लिंक को शेयर कर देंगे अपने दोस्तों में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक हम पहुंच पाए और एक बेहतर एजुकेशन स्टूडेंट्स को दे पाए। तो अगला सवाल क्या रहेगा हमारा, देखिए ज़रा, क्वेश्चन नंबर तीन, प्रश्न संख्या तीन, बताइए क्या होगा। इस sinusoidal voltage of one volt RMS, one volt RMS value has an, uh, value of frequency दे रखी है ten hertz, is applied across the two terminal of PMMC instrument. इसको हमने पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट पे अप्लाई कर दिया। आंसर बताएंगे चैट सेक्शन में। The volt meter, अच्छा ठीक है, what is the deflection of the pointer. अच्छा पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि एक लीनियर इंस्ट्रूमेंट है। क्या है? जो कि एक लीनियर इंस्ट्रूमेंट है। लीनियर इंस्ट्रूमेंट मतलब वो सिर्फ डीसी वैल्यूज को ही मेजर करेगा। अब हमने उसको ऐसी चीज प्रोवाइड करा दी क्या कि आपका जो पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट है इस पे दस हर्ट्ज, दस हर्ट्ज मतलब क्या मेरी फ्रीक्वेंसी है, ऑब्वियसली है दस हर्ट्ज है भैया, ये टेन हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है। अब देखो जरा क्या हुआ यहाँ पे, फ्रीक्वेंसी तो है पर कम है, फ्रीक्वेंसी जीरो के करीब है, ठीक है, जीरो के करीब ही तो है, ज़्यादा दूर नहीं है। अगर ये किलो हर्ट्ज में होती तो बोलते यार जीरो से दूर है, या फिफ्टी होती, सिक्सटी होती तो बोलते जीरो से दूर है, तो ये जीरो के करीब ही है। तो आपका जो पॉइंटर है, क्योंकि पीएमएमसी सिर्फ डीसी के लिए काम करता है, एसी के लिए काम नहीं करता, पॉइंटर जीरो पे रहना चाहिए, पॉइंटर जीरो पे रहना चाहिए। लेकिन क्योंकि ये फ्रीक्वेंसी जो है, ये फ्रीक्वेंसी जो है ये बहुत ही कम है, क्योंकि ये फ्रीक्वेंसी जो है ये बहुत ही कम है, तो वो क्या करेगा, जीरो के आजू बाजू आजू बाजू आजू बाजू घूमता रहेगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, the pointer oscillates around the zero volt. The pointer oscillates around the zero volt is the correct answer. यहाँ पे डी होने वाला है आपका। क्लियर है दोस्तों, सभी लोग बेहतर तरीके से समझ पा रहे हैं। हम आगे बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ आपके लिए, जो कि ये रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार, बताइए क्या होगा correct answer. A rectifier instrument is used to measure the alternating square voltage of amplitude कितना, hundred volt, of amplitude hundred volt, what will be the meter reading. Meter reading कितनी होगी? देखो आपको इतनी चीज, इतनी वैल्यू मेजर करनी है तो आपको ये समझना है रेक्टिफायर टाइप इंस्ट्रूमेंट में होता क्या है। रेक्टिफायर टाइप इंस्ट्रूमेंट की रीडिंग कितनी होती है, rectifier type instrument, rectifier instrument reading is equal to form factor multiplied by PMMC reading, multiplied by PMMC reading. ये चीज ध्यान रखेंगे। अब फॉर्म फैक्टर मेरा किसके लिए, फॉर्म फैक्टर मेरा किसके लिए यूज होता है? अगर मैं साइन वेव यूज करूं, अगर मैं साइन यूज करूं तो वन पॉइंट वन वन जाएगा, वन पॉइंट वन वन जाएगा ना फॉर्म फैक्टर अगर मैं यूज करूं तो वन पॉइंट वन वन जाएगा। लेकिन यहाँ पे कौन सी वेव है, यहाँ पे मेरी है स्क्वायर वेव, यहाँ पे मेरी है स्क्वायर वेव। स्क्वायर वेव के लिए फॉर्म फैक्टर कितना होता है, सिंपल वन होता है दोस्तों। स्क्वायर वेव के लिए फॉर्म फैक्टर कितना होता है, सिंपल वन होता है। अब जब सिंपल वन हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाय कितना, वन जीरो जीरो, तो रीडिंग कितनी बन गई दोस्तों मेरे प्यारे? करेक्ट आंसर है hundred volt is the correct answer. बताओ कितना आसान क्वेश्चन बन गया, ये वन पॉइंट वन वन से मल्टीप्लाई नहीं करना पड़ा, कितना आसान क्वेश्चन बन गया ना। देखिए बहुत ही जल्दी, क्योंकि जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि SSC JE, हाँ जी SSC JE का नोटिफिकेशन डेट आ चुकी है बारह अगस्त। तो बहुत ही जल्दी आप लोगों के लिए किशोर सर भी आएंगे, हम भी आएंगे और एक और सरप्राइज फैकल्टी है जो कि आपके लिए आने वाले हैं। तो चिंता की बात नहीं है, क्योंकि इलेक्ट्रिकल engineering से अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो पूरी की पूरी पढ़ाई यहाँ पे कराई जाएगी। आगे आने वाले टाइम में आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन सी क्लासेस शुरू होने वाली है, किस-किस टाइम पे। तो जुड़े रहिए हमारे साथ ताकि आप लोगों को आगे पता चल पाए, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या नंबर चार था ये, आगे चल रहे अगले प्रश्न के ऊपर, प्रश्न संख्या नंबर पांच, बताइए क्या होगा correct answer. Okay, calculate the reading and that what will be the given hot wire instrument से अगर हम मेजर करें, हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट से मेजर कर रहे हैं वोल्ट मीटर को across the terminal of A and generator whose voltage is waveform represented by this. Okay, तो यहाँ पर आपको एक ये, ये वोल्टेज दे रखी है और आपको बोला गया है कि हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट से आपको कैलकुलेट करना है कि क्या उसकी वैल्यू रहेगी। तो यार यहाँ पे एक्चुअल में आपको निकालना क्या है, आरएमएस वैल्यू निकालनी है। आरएमएस वैल्यू को कैलकुलेट करना है, सिंपल सी बात है। आरएमएस वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं, जब इस तरीके से दो अलग अलग फ्रीक्वेंसी की साइन वेव आपको दी गई है, सॉल्व करिए, 400 का square divide by two plus 300 का स्क्वायर डिवाइड बाय टू। तो इसको सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर बन जाएगा आरएमएस वैल्यूज में। सॉल्व करिए, ये कितना आएगा 800, वो जाएगा 4500। तो सो पूरा सॉल्व करेंगे, आपका करेक्ट आंसर बनेगा शायद ये B is the correct answer. यहाँ पे बी सही आंसर, इस कैलकुलेशन के तहत B will be the correct answer in this case. ठीक है, क्वेश्चन नंबर पांच था, सिंपल आरएमएस वैल्यू निकालने को बोला है, सिंपल आरएमएस वैल्यू निकालने को बोला है। अगर यहाँ बोलता कि एमआई इंस्ट्रू-, एमआई इंस्ट्रूमेंट से निकालिए तो भी सेम आंसर होता, अगर यहाँ बोलता पीएमएमसी से निकालिए तो जीरो आंसर होता। ठीक है, ये कैलकुलेशन करनी है, ये कैलकुलेशन कर लेंगे, स्क्वायर डिवाइड बाय टू, फिर लास्ट वाले का होल रूट। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन बड़ा ही जबरदस्त क्वेश्चन है ये, ठीक है, सोच समझ के अच्छे से, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि ये इतना एम्पियर है, इतना वोल्ट है, 60 एम्पियर और 220 volt, energy meter makes 51 revolution in 35 seconds, 35 seconds में इतनी रिवॉल्यूशन ले रहा है। तो आपको बताना है कि भैया एरर कितना रहेगा, कितना एरर कितना रहेगा। देखो बहुत ही इजी कैलकुलेशन है, इसको ज़रा देख लीजिए। इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करना थोड़ा सा कठिन पड़ता है अगर आप एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बोलेंगे, क्योंकि कैलकुलेशन थोड़ी ज़्यादा होती है, लेकिन हम धीरे धीरे चलेंगे और चीज़ों को अच्छे से समझेंगे। ठीक है, तो आपको क्या निकालना है, रिवॉल्यूशन पर किलो वॉट आवर, ये निकालना है आपको। कितनी रिवॉल्यूशन है सर, 51 रिवॉल्यूशन है। ठीक है, और नीचे किलो वॉट बनाने के लिए मैंने 220 लिख लिया, 220 मल्टीप्लाइड बाय 60 एम्पियर है, तो ये तो वॉट होगा ना, मल्टीप्लाइड बाय टाइम से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो कितना हो गया, 35 सेकेंड्स हो गया। सेकेंड्स को मैं आवर में कंप्लीट करूंगा तो 3600 हो गया, मल्टीप्लाइड बाय इसको क्या करूंगा, रिवॉल्यूशन है ये, और यहाँ पे किलो वॉट आवर बनाना है तो 1000 से मल्टीप्लाई करूंगा। ठीक बात है, क्लियर है। ये कैलकुलेशन कर सकते हैं। इस कैलकुलेशन को आप कंप्लीट करेंगे, आपका क्या आएगी वैल्यू, 397 पॉइंट समथिंग आएगी, 397 point something you will get this value. अब आपको क्या निकालना है, एरर निकालना है। ये क्या है आपकी मेजर्ड वैल्यू, क्या है, मेजर की है ना, ये क्या है? मेजर्ड वैल्यू। ट्रू वैल्यू कौन सी हुई? ये ट्रू वैल्यू हो गई। तो परसेंटेज एरर क्या होता है? परसेंटेज एरर क्या होता है? Measured value minus true value divided by true value. 397 minus 420 divide by 420 multiplied by 100, multiplied by 100। Correct answer in the percentage निकाल लीजिए, आपका करेक्ट आंसर आएगा ये B will be the correct answer, B 5% के आसपास आपका सही आंसर बनेगा यहाँ पे। देखो इस, इस वाली पूरे तरीके से हमने किया है 397 माइनस, अच्छा प्लस माइनस उसमें को, कोई दिक्कत नहीं है, ऑप्शन में सारे प्लस दे रखे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, हम मॉड कंसीडर करेंगे यहाँ पे, ठीक है ना। 397 माइनस 420 बाय 420 मल्टीप्लाइड बाय 100, आपका 5% आपका आंसर बनेगा यहाँ पे, ये वाला answer B will be the correct answer. अरे आया क्या समझ में, है यहाँ है भाई, आया ना। <laughs> चलो अगले सवाल पे के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कुछ ये रहा, बहुत ही बढ़िया, ये भी बहुत ही, अ, एरर के क्वेश्चन तो भाई बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त होते हैं। तो यहाँ पे इस वाले क्वेश्चन को देखो किस तरीके से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। डिटरमाइन द सेकेंडरी वोल्टेज, आपको सेकेंडरी वोल्टेज निकालनी है of the potential, uh, potential transformer की। When the value of system voltage is given by 6600, the turn on ratio of the potential transformer is 107, ठीक है, turn on ratio of the potential transformer is 107 and the percentage voltage error भी दे दिया, ओहो हो, वोल्टेज एरर भी दे दिया आपको ट्रांसफार्मर का जो 7% के आसपास है। तो आपको क्या निकालना है, सेकेंडरी पे कितनी वोल्टेज है मेरी। अब देखो कैसे निकलेगा ये, ध्यान से देखना बिल्कुल। देखो तुमने जो मांगा वो तुम्हें जरूर मिलेगा। इलेक्ट्रिकल engineering के बहुत सारी चीजें आप लोगों को अगली 13 तारीख से मिलने वाली है, तो चिंता मत कीजिएगा। आप लोगों को बहुत सारी चीजें हैं जो आगे लाइनअप में है जो मिलने वाली है, तो ज्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। मिलेगा, सब मिलेगा, ऐसा नहीं है कि इतना पैसा में इतना ही मिलेगा, सब मिलेगा, उत्कर्ष के राज में सब मिलेगा, ठीक है। चलो इसका आंसर बता दो पहले, अभी क्या होगा आंसर, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया है मेरे से, यार मेरे को ट्रांसफॉर्म, पोटेंशियल ट्रांसफार्मर की बात बोल रहा है, ये मुझे बोल रहा है 6600 इसका एक, अ, सिस्टम की वोल्टेज है, आपको टर्न्स रेशियो दे रखा है 107, तो सेकेंडरी पे कितना वोल्टेज निकलेगा आपको 6600 डिवाइड बाय 107, कैलकुलेट करोगे कितना आएगा, लगभग लगभग करीब करीब आएगा 61 पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है, चेक कर लेना, 61 पॉइंट समथिंग आएगा। अब इसके बाद आपको बोला गया सर वोल्टेज एरर इतना है, तो आप मुझे बताइए सेकेंडरी वोल्टेज कितना होगा। वोल्टेज एरर इतना है तो सेकेंडरी जो एरर होगा, सेकेंडरी पे आपको पहुँचने के लिए, जो सेकेंडरी वोल्टेज जो निकालने के लिए वो जो लॉस होगा वो इसमें से होगा, वो जो लॉस होगा वो इसमें से होगा, इस 61 में से होगा। तो आप कुछ मत करो, 61 मल्टीप्लाइड बाय वन माइनस ज़ीरो पॉइंट कितना, सात परसेंट है ना, zero point zero seven multiplied by hundred, तो जो भी परसेंटेज है वो उस हिसाब से निकालता है। इसको सीधा ही मल्टीप्लाई कर दो, फाइनल वैल्यू कितनी आ जाएगी, इसको सॉल्व करोगे ज़रा, सॉल्व करोगे आपकी फाइनल वैल्यू आएगी करीबन fifty seven point four two, fifty seven point four two के आसपास वैल्यू आएगी। तो C is the correct answer इधर, ठीक है। चिंता मत कीजिए, हमें पता है कि आप लोगों को ज़रूरत है और आप लोग पास होना चाहते हो, आप लोग अपना करियर बनाना चाहते हो, सारी चीज़ें लाई जाएगी, चिंता बिल्कुल भी मत कीजिए। प्रैक्टिस भी होगी, थ्योरी भी होगी, सब कुछ होगा। दिनांक मैं नहीं बताऊंगा, वो पता चल जाएगा आपको, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और प्रश्न संख्या आठ के ऊपर बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट के बारे में बात करेंगे। क्या बोल रहा है, which one of the following statement is correctly, correctly response the statement error. बताओ, सिस्टमेटिक एरर के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, सिस्टमेटिक, अ, एरर के बारे में पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सिस्टमेटिक एरर से संबंध रखती है। पहली देखते हैं, these error can be calculated from the detail of the instrument. देखो पहला ही मेरे को तो सही लग रहा है, करेक्ट आंसर ए बनेगा। जो इंस्ट्रूमेंटेशनल एरर होते हैं वही मेरे सिस्टमेटिक एरर कहलाते हैं। सिस्टमेटिक एरर मतलब जो एक सिस्टम के तहत हो। सिस्टमेटिक एरर मतलब क्या होता है कि जो एक सिस्टम के तहत हो, ठीक है। सिस्टमेटिक, अ, सिस्टम के तहत मतलब जो भी इंस्ट्रूमेंटेशनल एरर्स होते हैं ये मेरे सिस्टमेटिक एरर कहलाते हैं, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना। अगले सवाल के ऊपर चलते हैं बेहतर तरीके से। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोला जा रहा है इसके अंदर, in a three phase power measurement for a balanced load using two watt meter method the reactive power is given by. अब रिएक्टिव पावर का फॉर्मूला जब हम कैलकुलेट करते हैं टू वाट मीटर से तो किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं। रिएक्टिव पावर होती है Q is equal to root over of three W one minus W two. Q बराबर root over of three W one minus W two. तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा बताओ, यहाँ पे ऑप्शन पढ़ के अच्छे से करेक्ट आंसर बन रहा है यहाँ पे root three multiplied by difference of the reading of the two watt meter का option D is the correct answer. आया कि नहीं आया दोस्तों, क्लियर है? बहुत बढ़िया। अच्छा यहां पे अगर पूछा जाए आपसे कि सर आप मुझे ये बताइए कि एक्टिव पावर जो P है उसका क्या फॉर्मूला है, तो P का फॉर्मूला लिखो W1 plus W two, simple addition of both the watt meters, addition of both the watt meters will be the correct answer. ये किसके बराबर हो जाता है, three multiplied by VPH IPH cos over of phi, three multiplied by VPH IPH cos over of phi के बराबर हो जाता है। और अगर मैं बात करूं किसकी, इसकी, ये, ये जो क्यू, क्यू तो हमारा ऐसा निकलता है, अगर मैं W one minus W two निकालूं ना, ये किसके बराबर होता है, root over of three V P H I P H Sine over of phi, root three V P H I P H sine over of phi के बराबर होता है। और अगर मैं, मैं इसको रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं, ठीक है, अगर इस चीज को मैं रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये क्या बन जाता है, क्यू मेरी रिएक्टिव पावर बन जाती है। क्या बन जाता है, मेरी रिएक्टिव पावर बन जाती है अगर मैं इसे रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं W one minus W two को। आगे चले, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या नंबर 10, आगे बताएंगे इसका आंसर सभी लोग। हाँ जी, the device capable for detecting voltage, एक device which is capable for detecting the voltage, current and the angle between the voltage and the current to provide the power reading directly in watts. देखो बताओ कौन से डिवाइस की बात हो रही है। देखो आपको वॉट में एनर्जी मिल जाएगी, आपको पता होना चाहिए करंट, वोल्टेज और एंगल। कौन सा डिवाइस होगा? Watt meter is the correct answer. कौन सा डिवाइस होगा? वॉट मीटर, यहाँ सही आंसर हो जाएगा। इजीली आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, इजी, बहुत इजी इजी क्वेश्चन लेके आए हैं आज तो। तो अगला बताइए, प्रश्न संख्या है 11। The LVDT is used to measure displacement. LVDT is used to measure displacement. The LVDT feeds voltmeter range इतनी है, ठीक है, through a 250 gain amplifier. एक एम्पलीफायर भी है जिसमें इतना गेन लगा हुआ है, ठीक है ना। For displacement of 0.5 mm, for displacement of 0.5 mm, the output of LVDT is इतना। The sensitivity of the instrument, देखो सेंसिटिविटी किस में होती है, सेंसिटिविटी क्या होती है वोल्ट पर एमएम में। कितना वोल्ट की रेंज है इसकी, 5 वोल्ट की रेंज है। डिवाइडेड बाय, डिवाइडेड बाय एमएम से मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको, एमएम से मल्टीप्लाई कर दीजिए, डिवाइडेड बाय वोल्ट पर रेंज हो गया ना। देखो इधर 0.5 mm, 0.5 mm से मल्टीप्लाई कर दीजिए, करेक्ट आंसर क्या आएगा वोल्ट पर एमएम में। तो ये तो हो गई सेंसिटिविटी। अब ये हम एक चीज़ यहाँ मिस कर रहे हैं, हम क्या मिस कर रहे हैं, 2, यहाँ पे 250, आ, गेन दिया हुआ है एम्पलीफायर का और आउटपुट ऑफ एलवीडीटी दिया हुआ है मेरे को 2 मिली वोल्ट, 2 मिली वोल्ट दिया है ना यहाँ पे। अब इसको जरा सॉल्व करोगे क्या करेक्ट आंसर आएगा, 10 वोल्ट बाय एम एम आएगा, 10 वोल्ट बाय एम एम आएगा। अब इधर आ जाओ, 10 वोल्ट बाय एम एम, इसको, इसको इससे डिवाइड कर दो, 250 मल्टीप्लाइड बाय 2, तो यहाँ पे ये बन जाएगा करीब करीब 10 मिली, वन जीरो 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 मिली से मल्टीप्लाई करोगे और इसको एक और जीरो लगेगा यहाँ पे, तो इसकी आंसर बनेगा one volt by M M, correct answer आएगा यहाँ पे one volt by M M. C I think correct answer बनेगा यहाँ पे, चेक करना है इसको। चलो नेक्स्ट प्रश्न संख्या नंबर बारह। प्रश्न संख्या नंबर बारह, in a C R T secondary electron are collected by a conductive coating of Aquadopp. Aquadopp को लगाया जाता है क्योंकि होता क्या है, एक्वाडॉग एक ऐसा एक्वस सॉल्यूशन होता है, एक्वस सॉल्यूशन लिखो, aqueous solution of graphite, it is a aqueous solution of graphite. इसके अंदर होता क्या है, ध्यान से सुनो कि आपके सीआरओ के अंदर सीआरटी होता है, cathode ray tube. Cathode ray tube का काम क्या होता है, बीम को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाना त-, सही तरीके से। लेकिन जो भी इलेक्ट्रॉन अगर स्कैटर्ड हो जाता है या बीच में अपने रास्ते से भटक जाता है तो उसे हम कहते हैं सेकेंडरी स्कैटर्ड इलेक्ट्रॉन। और वो इलेक्ट्रॉन को अगर हमने ऐसे ही छोड़ दिया तो वो डैमेज कर सकता है मेरे पूरे के पूरे सिस्टम को, ठीक है ना, क्योंकि वो एक चार्ज इलेक्ट्रॉन था, हाई स्पीड से घूम रहा था, तो उसको ऐसे ही नहीं छोड़ सकते। उसके लिए हम एक एक्वस सॉल्यूशन ऑफ ग्रेफाइट बनाते हैं। एक्वस सॉल्यूशन ऑफ ग्रेफाइट क्या करता है, वो जो चार्ज इलेक्ट्रॉन जो इधर उधर इधर उधर घूम रहा है उस इलेक्ट्रॉन को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है, एक्वस सॉल्यूशन ऑफ ग्रेफाइट। और इस एक्वस सॉल्यूशन ऑफ ग्रेफाइट को कहा जाता है एक्वाडॉग। क्या कहा जाता है? एक्वाडॉग कहा जाता है। क्लियर है? तो करेक्ट आंसर यहाँ बना ग्रेफाइट सॉल्यूशन। करेक्ट आंसर क्या बना? ग्रेफाइट का सॉल्यूशन होता है एक्वाडॉग। क्लियर है ऑल ऑफ यू, समझ में आया ना? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल के ऊपर, और नेक्स्ट सवाल हमारा है ये वाला, प्रश्न संख्या तेरह। क्या होगा बताइए? What is the order of minimum displacement that can be measured by capacitive transducer. देखो कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर कौन से होते हैं? बेसिकली, बेसिकली आपके सिस्टम में दो अलग-अलग प्रकार के ट्रांसड्यूसर होते हैं। It is a type of electrical transducer, ठीक है, इलेक्ट्रिकल ट्रांसड्यूसर, अ, का टाइप है ये कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर हमारा। हमको क्या करना है, दो, अ, कैपेसिटर की हेल्प से हम उसको, अ, सपोज करिए कुछ कैपेसिटेंस हमारे पास है। Now to we need to convert, दो जो एनर्जी यहाँ पर है, जो एनर्जी यहाँ पर है उसको इलेक्ट्रिकल फॉर्म में लेके आना, that is the work of a capacitive transducer. Okay, so what is the value of minimum displacement is equal to one micrometre is the correct answer. One micrometre is the correct answer for this capacitive transducer. Clear है?
नेक्स्ट ले रहे हैं अगले सवाल के ऊपर, प्रश्न संख्या चौदह। Which type of watt meter cannot be used for measurement of both AC and DC? AC और डीसी बोथ के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट इनमें से कार्य नहीं किया जा सकता? तो देखो जरा, डायनोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट होता है, ये तो ट्रांसफर इंस्ट्रूमेंट होता है। क्या होता है? ट्रांसफर इंस्ट्रूमेंट होता है। और ट्रांसफर इंस्ट्रूमेंट, ध्यान ध्यान से सुनिएगा, ट्रांसफर इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं वो मेरे एसी पे भी काम करते हैं, डीसी पे भी काम करते हैं, और उसमें कैलिब्रेशन की भी रिक्वायरमेंट नहीं होती, नहीं होती ना, कैलिब्रेशन की भी रिक्वायरमेंट नहीं होती ट्रांसफर इंस्ट्रूमेंट में। Electrostatic type instrument voltage calculation के लिए होते हैं बेसिकली, और वोल्टेज कैलकुलेशन के लिए होते हैं, और इसमें हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं अलग अलग चीज़ें। यहाँ पे एसी डीसी दोनों के लिए कार्य किया जाता है यहाँ पर भी, ठीक है। वैसे तो वोल्टेज ही कैलकुलेट कर रहे हैं, वॉट मीटर पावर मेजरमेंट इससे इतनी ज़्यादा नहीं होती, वोल्टेज मेजरमेंट हम इससे करते हैं। अच्छा, अब बच जाता है इंडक्शन टाइप। ये सिर्फ और सिर्फ एसी के लिए ही काम करेगा। किसके लिए काम करेगा बच्चों? सिर्फ और सिर्फ एसी के लिए ही कार्य करेगा, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ एसी के लिए कार्य करेगा। यहाँ पे ऑप्शन नंबर दो जो है, यहाँ पर एसी डीसी तो होता है पर सिर्फ और सिर्फ वोल्टेज मेजरमेंट ही होती है यहाँ पे, ठीक है। तो दो ऑप्शन यहाँ पे सही लग रहे हैं मुझे कि कौन से में यूज नहीं, वॉट मीटर में यूज नहीं होती, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक वोल्ट मीटर ही होता है सिर्फ। और इंडक्शन टाइप का सिस्टम जो होता है पावर मेजर कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ एसी पावर मेजर ही हो सकती है। इंडक्शन टाइप है, वॉट मीटर एंड एनर्जी मीटर होता है बेसिकली। तो, तो ये आपका बी और सी दोनों मेरे सही आंसर होने वाले हैं। और इलेक्ट्रोस्टैटिक सिर्फ वोल्ट मीटर ही होता है जो कि हाई वोल्टेज के लिए हम यूज कर सकते हैं, लेकिन वहां पे एसी डीसी दोनों हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर मेरे हिसाब से दोनों होंगे यहाँ पे, बी और सी दोनों। आगे चलते हैं, चलिए सिंक्रो क्या है, सिंक्रो क्या है बताइए। It is a parabolic transducer, it is angular position transducer, it is a synchronizing transducer, it is a variable transducer. तो यार सिंक्रो सिंक्रो सर लगता है सर सिंक्रोनाइजिंग पावर होगा ना, सिंक्रोनाइजिंग ही होगा सर, झूठ मत बोलना। करेक्ट आंसर है it is a angular position transducer. Angular position transducer. Transducer होते क्या है ये आप सभी लोग थोड़ा थोड़ा तो जानते ही होंगे। देखो, conver-, conversion of one form of energy to another form is, is done by this transducer. अब ट्रांसड्यूसर में सिंक्रो कहाँ पे काम आता है? आपकी जो, अ, मोटर की शाफ्ट होती है, मोटर सी नहीं है इसका आंसर, लग रहा है सी है पर सी नहीं है, इसका करेक्ट आंसर बी है। मोटर की जो शाफ्ट होती है उसमें कितना एंगुलर पोजीशन चेंज हो गया है उसके हिसाब से कितनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी बननी चाहिए, इस चीज पे डिफाइंड होता है ये सिंक्रो, ठीक है, क्लियर है। तो ज-, वापस से बता दे रहा हूँ, जो भी मोटर की एंगुलर पोजीशन जितनी चेंज होती है उसके हिसाब से कितनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी बननी चाहिए और कितनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी क-, बन सकती है उस पर डिफाइन होता है ये सिंक्रो का कॉन्सेप्ट, ठीक है। ट्रांसड्यूसर से टॉपिक था, मैं ट्रांसड्यूसर के टॉपिक इसलिए लाया हूँ क्योंकि वो आपका वीक है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर वन सिक्स बताइए क्या होगा करेक्ट आंसर इसका। The electrodynamometer type wattmeter, current coil is made fixed, pressure coil is made fixed, both coils are fixed, both the coils are movable. बताइए क्या होगा आंसर चैट सेक्शन में। तो हमारे पास इस तरीके से एक ईडीएम टाइप मीटर होता है जिसकी करंट कॉइल को हमने दो पार्ट में विभाजित कर देते हैं और पोटेंशियल कॉइल इस तरीके से होती है मेरी, यहाँ पे लोड होता है मेरा, होता है ना ऐसे। अब देखो ये करंट कॉइल को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, तो करंट कॉइल क्या फिक्स्ड होती है या वेरिएबल होती है ये बताएंगे। देखो आपकी जो करंट कॉइल है उसमें से करंट ज़्यादा जाएगा, ये मैं हर, लगभग लगभग हर क्लास में ये कॉन्सेप्ट बताता ही बताता हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। करंट आपका यहाँ से जाना चाहिए करंट कॉइल में से, तो करंट ज़्यादा होगा तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज़्यादा होगा, होगा कि नहीं होगा? होगा ना, बताओ जल्दी सी। करंट आपका ज़्यादा है तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज़्यादा होगा, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज़्यादा होगा तो वो थिक होगी, थिक मतलब मोटी होगी, मोटी होगी ना। अच्छा पोटेंशियल कॉइल की, ये तो करंट कॉइल की बात होगी, अगर मैं पोटेंशियल कॉइल की बात करूं तो करंट उसका कम हुआ, करंट कम हुआ तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम हुआ, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम हुआ तो थिन होगी ना। इसका मतलब जो पोटेंशियल कॉइल है वो हल्की है और करंट कॉइल है वो मोटी है। पोटेंशियल कॉइल जो है वो हल्की है और करंट कॉइल क्या है, भारी है। तो आप क्या चाहोगे कि मेरा जो मूविंग सिस्टम है वो मेरा हल्का रहे कि भारी रहे, इतना सा बता दो। जो मूविंग सिस्टम है वो हल्का रहे कि भारी रहे, the current coil is made fixed. तो इसीलिए हम पोटेंशियल कॉइल को मूविंग बनाते हैं और करंट कॉइल को फिक्स्ड बनाते हैं। इसीलिए हम पोटेंशियल कॉइल को मूविंग बनाते हैं और करंट कॉइल को क्या बनाते हैं, फिक्स्ड बनाते हैं। आया क्या समझ में? क्लियर है? आगे बढ़े, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या सत्रह, जल्दी से बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, बताइए। ओहो हो हो, ये कैसा सवाल है सर? देखो, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। देखो LVDT, linear variable differential transformer, LVDT, linear variable differential transformer, LVDT. देखो इसके अंदर आपकी जो प्राइमरी वाइंडिंग होती है वो एक प्राइमरी वाइंडिंग होती है, ये भी कोई बात बोलने की बात हुई, प्राइमरी वाइंडिंग एक ही रहेगी। Exactly two similar secondary winding, एक होगी प्राइमरी वाइंडिंग एलवीडीटी के अंदर और exactly two similar secondary winding हो जाएगी। टॉरोडियल मैग्नेटिक कोर नहीं, नहीं टॉरोडियल मैग्नेटिक कोर यूज नहीं करते हैं हम, इसमें यूज करते हैं कौन सी, फेराइट कोर यूज करते हैं। करेक्ट आंसर बनेगा आपका B, one and two are the correct answer. Linear variable differential trans, transformer LVDT के क्वेश्चन बनते हैं, ट्रांसड्यूसर के ही पोर्शन में हम इसको थो, थोड़ा सा डिस्कस करते हैं, तो इसको भी आपको बता दिया जाएगा। करेक्ट आंसर होगा बी, करेक्ट आंसर था इसका। The single phase energy meter has an constant of 1200 revolution per kilowatt hour. बहुत बढ़िया।
When the load of कितना, इतना what is connected, the disc rotates इतना revolution per minute. If the load is, uh, is on 10 hour, the meter record excess. बहुत ही थोड़ा सा भारी क्वेश्चन है अगर हम बात करें ए जे ई लेवल के हिसाब से तो, लेकिन अगर पूछा गया है तो फिर आंसर तो बताना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। देखो आपको एक दिया गया है 1200 रिवॉल्यूशन, रिवॉल्यूशन पर किलो वाट आवर, ये आपको एक आपको एनर्जी दी हुई है, ठीक है ना। अब आप क्या कर रहे हो, बाकी जितनी चीज़ें बची है ना उससे यही चीज़ निकाल लो, ठीक है। देखो क्वेश्चन तो भारी भरकम है, क्वेश्चन अच्छा है तो क्वेश्चन अच्छा है तो ऐसा तो नहीं छोड़ देंगे, आया है तो आंसर तो बताएंगे, ठीक है, परेशान मत होना, थोड़ा सा बस थोड़ा सब्र रखना, थोड़ा जल्दी नहीं चलेंगे, थोड़ा आराम से चलेंगे क्योंकि लंबा क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखो जरा, हमको इस रिवॉल्यूशन तक पहुंचना है। ये मेरी है एन टी, जो कि मेरी है ट्रू वैल्यू, एन टी की वैल्यू है जो कि मेरी ट्रू वैल्यू है। अब मुझे एक मेजर्ड वैल्यू तक पहुंचना है, ठीक है, मेजर्ड वैल्यू तक पहुंचना है तो रिवॉल्यूशन पर मिनट मुझे दे रखी है, ठीक है, रिवॉल्यूशन पर मिनट मुझे दे रखी है, तो टोटल रिवॉल्यूशन कितनी हुई, टोटल रिवॉल्यूशन हुई 4.2, और एक मिनट में, एक मिनट में कितनी रिवॉल्यूशन है 4.2, तो एक आवर में कितनी होगी, तो मल्टीप्लाइड बाय सिक्स कर दे, सिक्सटी कर देते हैं। और यहाँ पे टोटल टाइम कितना है 10 आवर्स, तो 10 आवर्स में कितनी होगी, मल्टीप्लाइड बाय 10 कर देते हैं। ये क्या है, टोटल रिवॉल्यूशन आ गई मेरे पास। इतना समझ में आ गया, ठीक है, इतना सा समझ में आ गया ना। अब देखो इतना तो क्लियर हो गया कि टोटल रिवॉल्यूशन इतनी है। मुझे क्या निकालना है, रिवॉल्यूशन पर किलोवाट आवर। क्या निकालना है, रिवॉल्यूशन पर किलो वाट आवर। तो कितना था, 4.2 multiplied by 60 multiplied by 10 divide by kilo watt hour निकाल रहे हैं आप। अब किलो वाट आवर के लिए वॉट आपको सीधे दे रखा है 200, ठीक है, आवर भी सीधे दे रखा है 10, वाह क्या बात है, 200 मल्टीप्लाइड बाय 10, ठीक है, क्या दे रखा है ये वॉट आवर। किलो करना है तो ऊपर मल्टीप्लाई कर दीजिए 1000 से, ये क्या है रिवॉल्यूशन, तो रिवॉल्यूशन पर किलो वाट आवर आ गया। इसको कैलकुलेट करेंगे एन एम बनेगा, एन एम कितना आएगा 1260 के आसपास आएगा रिवॉल्यूशन पर मिनट, 1260 रिवॉल्यूशन पर मिनट के आसपास आएगा करीब करीब आपका। सॉल्व करिए, परसेंटेज एरर निकालेंगे, One two six zero minus one two zero zero divide by one two zero zero, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव आएगा आपका परसेंटेज में। ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव आ गया आपका परसेंटेज के अंदर। अब देखो, अब निकालना क्या है क्वेश्चन में, ये देखो। अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि दो टोटल एनर्जी बतानी है। टोटल एनर्जी कितनी होगी, दो, दो सौ मल्टीप्लाइड बाय दस, दो सौ मल्टीप्लाइड बाय दस। अब इस टोटल एनर्जी में कितना एरर होगा, टोटल एनर्जी निकालो, दो सौ मल्टीप्लाइड बाय दस कितना होता है ये, two kilo watt hour, two kilo watt hour. अब अगर आप इसका इतना परसेंट, पाँच परसेंट निकालोगे तो वो कितना जाएगा, ये सवाल पूछा गया है किलो वाट आवर में। अगर आप इसका पाँच परसेंट निकालोगे तो उसका आंसर क्या होगा, ये सवाल यहाँ पे पूछा गया है। इसका पाँच परसेंट निकालोगे तो आंसर कितना आएगा, zero point one kilo watt hour. A is the correct answer. देखो कितना जबरदस्त क्वेश्चन है और क्या शानदार इसमें कॉन्सेप्ट लगे हैं। देखो पहला कॉन्सेप्ट, सबसे पहला कॉन्सेप्ट टोटल रिवॉल्यूशन निकालनी है सर। तो four point two multiplied by sixty, क्योंकि साठ मिनट का दे रखा है, मल्टीप्लाइड बाय टेन कर दिया क्योंकि दस आवर तक मेरी, अ, जो एनर्जी मीटर है ये घूम रहा है। तो टोटल रिवॉल्यूशन निकल गई। अब मुझे निकालनी है रिवॉल्यूशन पर किलोवाट आवर, रिवॉल्यूशन पर किलोवाट आवर, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो टोटल रिवॉल्यूशन लिख ली, डिवाइड बाय दो सौ वॉट मल्टीप्लाइड बाय दस, तो वॉट आवर हो गया। किलो लगाना है तो ऊपर थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया, किलो लगाना है तो ऊपर थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया। जब इतना समझ में आ गया तो इसका आंसर निकाल लोगे बारह सौ साठ। बारह सौ साठ समझ में आ गया तो अब एरर निकालना पड़ेगा, क्योंकि आपसे पूछा गया है कि एरर कितना है, और आपसे एरर डायरेक्टली नहीं पूछा गया। एरर निकालना क्यों जरूरी है, क्योंकि आपसे बोला गया है कि एरर बताओ रीडिंग में कितना आएगा। तो आपको एरर निकालने के लिए बारह सौ साठ मल्टीप्लाइड बाय बारह सौ डिवाइड बाय बारह सौ करा तो पाँच परसेंट का एरर आ गया। जब पाँच परसेंट का एरर आ गया तो टोटल एनर्जी आप निकाल सकते हो कितनी हुई, वॉट मल्टीप्लाइड बाय आवर, तो टू किलो वाट आवर आ गई, टू किलो वाट आवर आ गई। अब पाँच परसेंट निकाल लो किसका, टू किलो वाट आवर का, five by hundred multiplied by two in kilo watt hour. Solve करेंगे तो कितना आ जाएगा, दस बाय ये, तो जीरो पॉइंट जीरो वन के आसपास आंसर आ जाएगा। तो जीरो पॉइंट वन के आसपास आपका आंसर आएगा करीब करीब। तो ये इसका सही आंसर बैठेगा यहाँ पर, ठीक है, पाँच परसेंट के आसपास, पाँच परसेंट के आसपास आपका आंसर बैठेगा। तो अगले सवाल के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा, क्वेश्चन नंबर वन नाइन। बताइए क्या होगा। बहुत ही अच्छा खासा भारी भरकम क्वेश्चन था, कोई बात नहीं, एक आध भारी भरकम क्वेश्चन भी आने चाहिए, नहीं तो फिर सारी आसान आसान करोगे तो कैसे चलेगा, है ना। चलो, the two holes are drilled in the disc of on the diameter of energy meter. देखो डायमेट्रिकली अपोजिट होल्स लगाए जाते हैं ऐसे, डायामेट्रिकली अपोजिट होल्स लगाए जाते हैं इधर, ठीक है ना। क्यों लगाए जाते हैं? To reduce the creeping. Creeping क्या प्रॉब्लम होती है? नो लोड के ऊपर rotation of the disc, no load के ऊपर रोटेशन ऑफ द डिस्क को क्रीपिंग कहा जाता है। तो क्रीपिंग को रिड्यूस करने के लिए दो होल्स लगाए जाते हैं ताकि इसकी वजह से, ताकि इसकी वजह से एक एडी करंट प्रोड्यूस हो यहाँ पे, जो ओवरऑल एडी करंट के इफेक्ट को जो रोटेशन हो रहा है जिसकी वजह से वो उसको रिड्यूस कर पाए। तो करेक्ट है, to creeping, eliminate the creeping at the no load, C is the correct answer यहाँ पे। To eliminate the creeping at no load, C यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा आपका, ठीक है। अगले सवाल के ऊपर चल रहे हैं हम लोग। प्रश्न संख्या है मेरी 20, क्वेश्चन नंबर 20, बताइए। In a transducer, in a transducer the observed output deviates from the correct value by a constant factor. Of transducer के अंदर जो आपकी ऑब्जर्व्ड आउटपुट है deviates from the correct value by the constant factor, the resulting value is called. Resulting value आपका कहलाता है sensitivity error. Sensitivity error is the correct answer. देखो ट्रांसड्यूसर इज मेजरली अ, एक तरीके से आप कहेंगे कि कैलकुलेशन उसमें बिल्कुल भी नहीं है, पूरा का पूरा थ्योरेटिकल है, तो उस हिसाब से ये चीज, चीज चल रही है। Sensitivity error is the correct answer, है ना बेटा। चलो नेक्स्ट, नो लोड पे किस कॉइल में करंट फ्लो होता है? देखो एनर्जी मीटर की बात कर रहे हैं, नो लोड के ऊपर क्रीपिंग की प्रॉब्लम होती है। It is not because of the current movement, it is because of the over voltage, over compensation and vibration of the energy meter. Okay, ये जो नो लोड कंडीशन में क्रीपिंग की प्रॉब्लम होती है, it is because of the three reasons. What are the three reason? Over compensation. Over compensation क्या होती है? ओवर कंपनसेशन ये होती है सर, हम आ, मेरे जो पोल हो, मेरे, मेरा जो कोर होती है, जो ई टाइप की कोर होती है एनर्जी मीटर में, उसके अंदर मैं शेडेड कॉइल्स लगाता हूँ, उसकी वजह से ओवर कंपनसेशन हो जाती है। ओवर कंपनसेशन मैं क्यों लगाता हूँ सर? स्टैटिक फ्रिक्शन को रिमूव करने के लिए। तो ओवर कंपनसेशन की वजह से मेरे आ, मीटर के अंदर क्रीपिंग की समस्या हो जाती है, नो लोड में करंट की वजह से नहीं होती, करंट मूव नहीं कर रहा है वहां पे, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात, वाइब्रेशन होता है मीटर के अंदर, उसमें इसी रीजन की वजह से और ओवर वोल्टेज की वजह से क्रीपिंग की समस्या होती है। तीन रीजंस की वजह से क्रीपिंग की समस्या होती है। तो I think समझ में आ गया होगा कि नो लोड करंट की वजह से क्रीपिंग की समस्या नहीं हो रही है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये वाला क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर बताइए।
Calculate the fastest rise time of a sine wave that to have reproduced in CRO. The bandwidth आपका इतना है, तो राइज टाइम का फॉर्मूला क्या कहता है, 0.35 divided by bandwidth. Rise time ही निकालना है आपको, आई थिंक, है ना, राइज टाइम निकालना है ना, तो ये कितना हो गया 0.35 डिवाइडेड, बैंडविड्थ कितनी दे रखी है, 0 टू 10 हर्ट्ज, तो ये 10 से डिवाइड कर दो इसको, 0.035। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, 0.035 को 35 मिली सेकेंड्स, तो ये आपको मिली सेकेंड में ही बताना है, तो 35 is the correct answer I think, C will be the correct answer here. बन गया कि नहीं बन गया? हैं जी, बन गया ना, है बिल्कुल इजीली, सीधा फॉर्मूला है, ये क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम में, बन जाएगा इजीली। क्वेश्चन नंबर 21 आया क्या? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं बेटा, क्या है अगला क्वेश्चन, ये वाला, Which one of the following can act as a inverse transducer. अच्छा देखो, इनवर्स ट्रांसड्यूसर का मतलब बताता हूँ, इनवर्स ट्रांसड्यूसर का मतलब बता रहा हूँ। देखो इनवर्स ट्रांसड्यूसर क्या होता है कि सपोज करिए कि आपके सिस्टम के अंदर, आपके सिस्टम के अंदर एक ट्रांसड्यूसर होता क्या है, जो किसी भी मैकेट, जो किसी भी तरीके से, जो किसी भी तरीके से अब एनर्जी को एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में ले जाए, एनर्जी को एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में ले जाए, वो आपका ट्रांसड्यूसर कहलाता है। इनवर्स ट्रांसड्यूसर क्या करता है कि आपका अब किसी भी चीज़ पे आप प्रेशर लगाओगे तो वो प्रेशर अगर आपको इलेक्ट्रिक चार्जेस प्रोवाइड करा दे कहीं पर, वह प्रेशर आपको इलेक्ट्रिक चार्जेस प्रोवाइड करा दे कहीं पर, तो वो आपका इनवर्स ट्रांसड्यूसर का केस बन जाएगा। तो इनवर्स ट्रांसड्यूसर क्या होता है भैया, पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स होते हैं। पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स ऐसी, ऐसी चीज़ें होती है जिसपे आप प्रेशर प्रोवाइड कराओगे तो वो इलेक्ट्रिक चार्जेस प्रोड्यूस कर जाएगी। मैंने एक न्यूज़ पढ़ी थी कि कोई जापान में उन्होंने क्या किया कि पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स बहुत सारे सारे इकट्ठे किए और उनको क्या किया, एक मॉल में, सोच के देखो तुम दिमाग का लेवल देखना उनका, मॉल में ज़मीन पे कारपेट के नीचे बिछा दिया और वो सारे कनेक्टेड थे, वहाँ पे एक बैटरी रूम था, वो बैटरी चार्ज होती जा रही है। अब संडे के दिन मॉल में इतनी भीड़ हुई, इतनी भीड़ हुई कि पूरी मॉल की बिजली का खर्चा उस बैटरी में जितने जो चार्जेस इकट्ठे हुए उनसे ही निकल गया। तो देखो बिजली कितनी बच गई, देखो, ठीक है ना। तो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल हम यूज करते हैं, रोशेल रोशेल सॉल्ट, क्वार्ट्स, ये दो हमारे, अ, मटेरियल होते हैं, रोशेल सॉल्ट और क्वार्ट्स, ठीक है ना।
एक बोल रहे हैं सर जैसे नो लोड पे कोई एनर्जी मीटर वर्क कर रहा हो तो क्या वोल्टेज कॉइल में करंट फ्लो होगी? देखो वोल्टेज कॉइल में करंट फ्लो नहीं होती है, ठीक है। एनर्जी मीटर नो लोड के ऊपर नहीं मूव होना चाहिए, लेकिन मूव होता है due to some reasons, due to some fluctuations, okay. जैसे हो गया आपका वाइब्रेशंस प्रोवाइड होना ना, ओवर वोल्टेज प्रोवाइड हो जाना, ठीक है, इस वजह से वो मूव होता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं। अगला सवाल ये रहा, बताइए क्या होगा आंसर चैट सेक्शन में। The bridge widely used for capacitance and dissipation factor. कैपेसि-, ऐसा कौन सा ब्रिज है जो कैपेसिटेंस मेजरमेंट करेगा और डिसिपेशन फैक्टर मेजर करेगा? वो होगा shearing bridge. Shearing bridge. Wien bridge क्या मेजर करेगा? सेल्फ इंडक्टेंस मेजर करेगा। सेल्फ इंडक्टेंस मेजर करेगा फॉर क्यू, क्यू की वैल्यू ग्रेटर देन 10 वोल्ट, क्यू की वैल्यू ग्रेटर देन 10 वोल्ट के लिए सेल्फ इंडक्टेंस मेजरमेंट करेगा। कैम्बेल ब्रिज, कैम्बेल ब्रिज क्या करेगा? Mutual inductance, mutual inductance measure करेगा। मैक्सवेल ब्रिज क्या करेगा? क्या करेगा भाई? सेल्फ इंडक्टेंस ही करेगा फॉर क्यू की वैल्यू लेस देन 10, क्यू की वैल्यू लेस देन 10। नोट कर लेना ये सारी चीजें जो जो लिखवा रहा हूं मैं यहाँ पे। क्यू की वैल्यू लेस देन 10, यहाँ पे क्यू की वैल्यू है ग्रेटर देन 10, यहाँ पे क्यू की वैल्यू है लेस देन 10। क्यू मतलब क्वालिटी फैक्टर, क्या आपका इंडक्टेंस में कितनी क्वालिटी है कॉइल को कपल करने की, ठीक है। म्यूचुअल इंडक्टेंस कौन? Campbell bridge. अभी कैम्बेल ब्रिज भी है, हैवी साइड कैम्बेल ब्रिज भी है। जहां पर भी आपको वर्ड दिख जाए हैवी साइड और कैम्पबेल, हैवी साइड कैम्पबेल, ये दो अगर वर्ड दिख जाए तो समझ लेना कि म्यूचुअल इंडक्टेंस का कैलकुलेशन हो रहा है। सर शियरिंग ब्रिज से क्या हम फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट कर सकते हैं? नहीं कर सकते। शियरिंग ब्रिज से एक फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट कर सकते हैं? नहीं कर सकते, ध्यान रख लेना। सर फ्रीक्वेंसी किससे कैलकुलेट करेंगे? ये उल्टा हो गया क्या? अरे अरे अरे, ये वेन ब्रिज हो गया, रुको रुको रुको, ये वेन ब्रिज से फ्रीक्वेंसी करेंगे। और हेज ब्रिज, हेज ब्रिज बता दिया मेरे को, हेज दिखाइए, हेज ब्रिज से सेल्फ इंडक्टेंस फॉर क्यू की वैल्यू ग्रेटर देन 10। मेरे को ज़्यादा पास से ये हेज दिखा तो ये वेन ब्रिज है, वेन ब्रिज से फ्रीक्वेंसी करेंगे, इसको नोट कर लेना, ठीक है ना। ज़्यादा इस स्क्रीन से करीबी ज़्यादा हो गई, ठीक है। वेन ब्रिज है तो फ्रीक्वेंसी ये कर लेना, और Hayes bridge self inductance for Q value greater than 10, ठीक है, इसको सही कर लेना, ठीक है। सारी चीज़ें बता दी हमने, चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, ठीक है, इलेक्ट्रिकल फीवर सही है ना आप? The use of thermocouple meter, the use of thermocouple meter for AC measurement leads to meter scale which is. Thermocouple meter से अगर हम एसी मेजरमेंट करेंगे तो उसकी स्केल कैसी रहेगी? उसकी स्केल रहेगी स्क्वायर लॉ स्केल रहेगी। वहाँ पर भी जो भी डिफ्लेक्शन रहेगा that is proportional to I का स्क्वायर ही रहेगा, क्योंकि वो क्या करती है, एसी के लिए भी काम करेगी और डीसी के लिए भी काम करेगी। ठीक है दोस्तों, करेक्ट है। अगले सवाल के ऊपर चल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या 25, thermistor are made up of, thermistor are made up of pure metals, pure metal, pure insulator, pure semiconductor या फिर sintered mixtures is the correct answer. Sintered mixture is the correct answer. अब देखो सिंटर्ड मिक्सचर क्या होता है, जिसको एक कंपोजिशन के तहत बनाया जाता है, ठीक है ना, कंपोजिशन के तहत बनाया जाता है, उसे सिंटर्ड मिक्सचर्स कहते हैं। और ये थर्मिस्टर जो होते हैं ये होते क्या है, यहाँ पे जो टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है इनका नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है, नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है इनका, इनका टेम्परेचर कोफिशिएंट नेगेटिव होता है। सबसे इंपॉर्टेंट नोट कर लेना है इसकी टेम्परेचर रेंज, टेम्परेचर रेंज पूछेगा, टेम्परेचर रेंज कितनी होगी, माइनस पचपन डिग्री सेल्सियस से minus sixty six degree Celsius, sixty five degree Celsius. अब इसी के तरीके से होता है एक आरटीडी, रेजिस्टेंस टेम्परेचर डिटेक्टर, इसकी रेंज कितनी होती है, करीब 180 डिग्री सेल्सियस पे भी के लिए काम करते हैं। और अगर मैं इस, इसको मैं एक्सटेंड करूं, इसको अगर मैं एक्सटेंड करूं ना तो 630 डिग्री सेल्सियस तक काम कर देता है रजिस्टर टेम्परेचर डिटेक्टर आरटीडी। ये वाला आरटीडी जितने डिवाइस होते हैं वो सारे के सारे पॉजिटिव, पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट के लिए कार्य करते हैं। आरटीडी जितने डिवाइस होते हैं वो सारे के सारे पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट के लिए कार्य करते हैं। इसका करेक्ट आंसर बनेगा सिंटर्ड मिक्सचर्स। एक होता है थर्मोकपल, एक होता है थर्मोकपल, एक हो गया थर्मोकपल। इसकी टेम्परेचर रेंज लिख लो, करीब करीब 1600 डिग्री सेल्सियस तक ये कार्य कर लेता है, उससे ज़्यादा भी होती है। एवरेज रेंज आपको 1600 मान लीजिए इसकी थर्मोकपल की। It is based on the concept of Seebeck effect.
It is based on the concept of Seebeck effect. यहाँ पर ये जो तीनों चारों चीजें मैंने लिखवाई है बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए, ध्यान रखिएगा, पूछा जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं। करेक्ट आंसर क्वेश्चन नंबर 26 का। The rotameter is used for measuring. Rotameter किस चीज के लिए कैलकुलेट किया जाता है मेजर करने के लिए? रोटामीटर के बारे में बताइए। Is used for measuring the flow is the correct answer. A यहां पे सही आंसर है, ठीक है, flow is the correct answer. RTD का 630 मैक्सिमम, आरटीडी का 630 रहता है मैक्सिमम, उससे ऊपर नहीं गया है। वैसे 183 डिग्री के आसपास हम उसको नॉर्मल रेंज में यूज करते हैं, आरटीडी का मैक्सिमम जाता है 630 degree. Rotameter is used for measurement of what? Flowmeter. Viscometer, viscometer, viscometer use करेंगे विस्कोसिटी के लिए, विस्कोमीटर यूज करेंगे विस्कोसिटी के लिए। पाइंकोमीटर, पाइंकोमीटर स्पेसिफिक ग्रेविटी के लिए यूज करेंगे। नोट कर लेना सारे के सारे, क्योंकि इंपॉर्टेंट है और ये वो ऐसा पोर्शन डिस्कस कर रहा हूं जो कि बहुत ही कम मिलता है और जिसके क्वेश्चन को बहुत ही कम मिलते हैं, और इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में आ जाते हैं तो फिर फंस जाते हो। मैं जानता हूँ फंस जाते हो, बहुत अच्छी तरीके से फंस जाते हो। तो ये वाले क्वेश्चंस जरूर करके जाना, क्योंकि ये वाले क्वेश्चंस पे आपका ध्यान बहुत कम जाता है। वैसे वाट मीटर ये सब चीज़ें तो आप बहुत अच्छे से पढ़ लेते हो, ठीक है ना, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट भी बहुत अच्छे से पढ़ लेते हो, लेकिन ये चीज़ें आप पढ़ते ही नहीं हो, ठीक है। लेकिन इस चीज़ के ऊपर ध्यान जाना ज़रूरी है, क्योंकि अगर सिलेक्शन लेना है तो हर एक सीढ़ी उतनी ही ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए हर एक सब्जेक्ट, हर एक टॉपिक उतना ही ज़्यादा ज़रूरी है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल के ऊपर। प्रश्न संख्या है मेरी 27, 27। बताइए ज़रा कंट्रोलिंग टॉर्क इन मेगर, बताइए मेरे मैगर के अंदर कंट्रोलिंग टॉर्क किस लिए लगाया जाता है? Provided by the spring is not provided at all, it is provided by the weight attached to the moving system, provided by the spring and the weight both. देखो यार मजे की बात पता है क्या है, इसका एक और ऑप्शन है, provided by the coil, provided by the coil के द्वारा। अब देखो होता क्या है मैगर के अंदर, जो आपकी, जो आपकी, अ, जो आपकी जो पूरी की पूरी कॉइल है लगी हुई है यहाँ पे, ये जो आपकी कॉइल लगी हुई है यहाँ पे आपके मैगर के अंदर, उस कॉइल के अंदर ही आप इस तरीके का अरेंजमेंट सेटअप करते हैं कि वो ऑटोमेटिकली आपको कंट्रोल प्रोवाइड कराती है।
कॉइल के अंदर ही इस तरीके का अरेंजमेंट सेटअप करते हैं कि ऑटोमेटिकली वो कॉइल ही आपको क्या प्रोवाइड कराती है, कंट्रोल प्रोवाइड कराती है, कंट्रोलिंग टॉर्क प्रोवाइड कराती है कि कॉइल के द्वारा आपका आपका जो टॉर्क है वो प्रोवाइड किया जाता है। ठीक है, ध्यान रख लेना, ई यहाँ पे सही आंसर बैठेगा। नेक्स्ट प्रश्न संख्या नंबर 28। बिल्कुल आप बेहतर तरीके से पढ़ाई करो और एग्जाम में सिलेक्शन लेके आओ, यही हम चाहते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं, एक बार मैं फिर से बता देता हूँ, SSC JE का नोटिफिकेशन डेट आ चुकी है, 12 अगस्त है। तो तैयारी अभी से शुरू कर दो, क्योंकि अगर नवंबर में पेपर है तो आपको पढ़ाई के लिए कितना टाइम है, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर में पता नहीं पहले हफ्ते में पेपर हो गया तो क्या करोगे। तो सिर्फ 4 महीने आपके पास यार, 4 महीने बहुत कम होते हैं अगर आपको पढ़ाई करनी है अच्छे से, तो अभी से मेहनत करने लग जाओ। अगर आपने पहले पढ़ाई करी हुई भी है तो फिर आपसे प्रैक्टिस करने लग जाओ, और इतनी प्रैक्टिस करो, इतनी प्रैक्टिस करो कि सिलेक्शन तुम्हारे हाथ में हो। ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखो और इसी तरीके से आगे बढ़ते रहो। इसका आंसर बताओ मुझे, the energy meter has what? Air friction damping, fluid friction damping, eddy current damping या फिर spring coil damping. Spring coil damping जैसी कोई चीज़ होती ही नहीं है, बात खत्म। ठीक है, स्प्रिंग कॉइल डैम्पिंग जैसी कोई चीज होती ही नहीं है। Megger means, megger is a device which is used for the measurement of high resistance. High resistance की मेजरमेंट के लिए जो डिवाइस यूज किया जाता है, सबसे ज़्यादा इंसुलेशन रेजिस्टेंस यूज करते हैं, उससे को कैलकुलेट किया जाता है वहाँ पे, और उसके लिए हम डिवाइस यूज करते हैं megger. Megger is a device. यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या है? Eddy current damping is the correct answer. मैंने आपको पहले ही बताया एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग में कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट्स यूज करते हैं हम। एक होगा मेरा, एक होगा मेरा एमआई इंस्ट्रूमेंट, दूसरा होगा मेरा EMMC instrument. Fluid friction damping के लिए कौन कौन से? Electrostatic voltmeter, electrostatic voltmeter, wall mounted, और एडी करंट डैम्पिंग में पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट और induction type instrument. Induction type instrument, आहा हा हा, कौन सा होता है? इधर एनर्जी मीटर होता है। इधर कौन सा होता है? एनर्जी मीटर होता है। Induction type instrument, induction type instrument is energy meter. अच्छा, और कौन सा इंडक्शन टाइप इंस्ट्रूमेंट होता है? A H meter. A H meter भी होता है एक टाइप का इंडक्शन टाइप इंस्ट्रूमेंट। क्लियर है? अच्छा, इंडक्शन टाइप इंस्ट्रूमेंट में क्या हम डीसी कैलकुलेट कर सकते हैं? नहीं कर सकते, नो डीसी, क्योंकि इंडक्शन है वहां पे। मेन कॉज ही क्या है, मेन तरीका ही क्या है, इंडक्शन है यहाँ पे। क्लियर? चलो क्वेश्चन नंबर 29 करते हैं।
What is the main purpose of potentiometer as a device for? देखो पोटेंशियोमीटर का मेन पर्पस क्या है यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो अब एक सिंपल सी चीज ये समझ लो कि पोटेंशियोमीटर में हम करते क्या है। एक तरफ है मेरी स्टैंडर्ड वोल्टेज, स्टैंडर्ड वोल्टेज से सपोज करो इस तरीके से मैंने माना ये स्लाइड वायर है आपकी, एक तरफ स्टैंडर्ड वोल्टेज को कंपेयर करेंगे और दूसरी तरफ स्लाइड वायर को हम कॉइल के ऊपर रोटेट कर, आगे तरफ स्लाइड करेंगे, ठीक है ना। अब देखो बेसिक कॉन्सेप्ट क्या कहता है पोटेंशियोमीटर का कि आप लोगों की वोल्टेज क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। किस किस की वोल्टेज, एक तो स्टैंडर्ड वोल्टेज और एक वो वोल्टेज जितनी मेरी स्लाइड वायर के ऊपर जिस पॉइंट के ऊपर बैठ पा रही है, ठीक है। तो वोल्टेज सेम के कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड होता है क्या, पोटेंशियोमीटर का कॉन्सेप्ट। वोल्टेज सेम के कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड होता है किसका, पोटेंशियोमीटर का कॉन्सेप्ट। करेक्ट आंसर क्या है, comparing the two voltages is the correct answer. Comparing two voltages is the correct answer in this case. Clear है, समझ में आ रहा है ना। आगे बढ़े हम, चलो आगे बढ़ते हैं इस पूरे के पूरे सेशन के अंतिम प्रश्न के ऊपर और फिर हम सेशन एंड करेंगे। तो देखो बताओ इसका क्या आंसर होगा, सभी लोग सोच समझ के आंसर देंगे चैट सेक्शन में। In measuring the resistance of voltmeter ammeter method, VA method होता है, सभी लोग जानते हैं, वोल्टमीटर अमीटर मेथड होता है। Voltmeter can be connected either across the supply और अक्रॉस द रेजिस्टेंस। वोल्टमीटर कहाँ पे कनेक्ट हो सकता है, या तो सप्लाई पे कनेक्ट होगा या फिर रेजिस्टेंस पे, या फिर आपका रेजिस्टेंस के बराबर कनेक्ट होगा। देखो वोल्टमीटर ये सप्लाई है, सपोज करिए यहाँ पे वोल्टमीटर लगेगा, अमीटर लगेगा किसी तरीके से, और ये मेरा रेजिस्टेंस है इस तरीके से। ये क्या है, सप्लाई है, और ये क्या है, रेजिस्टेंस, ठीक है। If the resistance is low, अगर मैं लो रेजिस्टेंस मेजर कर रहा हूं तो कहां पे आप किस चीज को कनेक्ट करेंगे, देखिए यह ध्यान से सुनिए। अगर लो रेजिस्टेंस है तो फिर यहाँ पे मैं अमीटर को कनेक्ट करूंगा और यहाँ पे मैं वोल्टमीटर को कनेक्ट करूंगा अगर लो रेजिस्टेंस है। जब हम पढ़ते हैं ammeter voltmeter method in the measurement of resistance, measurement of resistance में क्या पढ़ा जाता है, अमीटर वोल्टमीटर मेथड पढ़ा जाता है। अमीटर मतलब अमीटर पहले लगा, वोल्टमीटर बाद में लगा, इसलिए मैंने क्या बोला, अमीटर वोल्टमीटर मेथड, ठीक है। अमीटर वोल्टमीटर मेथड किसके लिए यूज होता है, मेजरमेंट ऑफ लो रेजिस्टेंस के लिए। और वोल्टमीटर अमीटर मेथड मतलब वोल्टमीटर पहले लगा, अमीटर बाद में लगा। वोल्टमीटर अमीटर मेथड यूज किया जाता है for the measurement of high resistance, मतलब मीडियम वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस के लिए, लो से ज्यादा।
ठीक है ना। तो इस चीज पे ध्यान देंगे। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो गया, बहुत ही बढ़िया, अक्रॉस द सप्लाई। हमको, हमसे क्या पूछा गया है, where should the voltmeter get connected, across the supply. Supply के साथ वोल्ट मीटर कनेक्ट किया जा सकता है। Very good mister Ajay Gupta, बहुत ही जल्दी, सबसे जल्दी आपने आंसर दिया। Across the supply is the correct answer, ठीक है ना। तो चलो 5 बजे ये क्लास शुरू होती है। चलो क्लास को इत-, इतना ही रखते हैं और एंड करते हैं। उम्मीद करूंगा कि क्लास पसंद आई। शाम के 5 बजे ये क्लास शुरू होती है और एवरी डे अब शाम के 5 बजे ये क्लास रहेगी और आप इसी तरीके से पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए, हमारी यही ख्वाहिश है। और उम्मीद करूंगा ये सभी के सभी प्रश्न आपको पसंद आए। अगर पसंद आए तो शेयर कर देना इस, इस पूरे के पूरे सेशन को अपने दोस्तों के साथ। एंड जो टेलीग्राम का लिंक आपको दिख रहा होगा चैट सेक्शन में, उसको ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा, ठीक है ना। चलिए तो फिर मिलते हैं हम अगली क्लास में। अ, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, खुश रहिए, किसी को परेशान मत कीजिएगा और बस पढ़ाई कर लेना थोड़ी सी, ठीक है। चलो thank you so much guys, bye bye.